सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम एक पावरफुल एंटीबायोटिक इंजेक्शन के बारे में जानेंगे जिसके लिए आपने मुझे कई बार डिमांड की है। यह इंजेक्शन दो अलग अलग दवाओं का कॉम्पोजिशन है। वे दवाइयां हैं cefotaxime तथा sulbactam. हम जानेंगे ये दोनों दवाइयां क्या है, किस तरह से ये कार्य करती है, इन दोनों दवाओं को साथ में क्यों मिलाया गया है, यह इंजेक्शन क्या नाम से आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है, इस इंजेक्शन का प्रयोग किन किन बीमारियों में किया जाता है, क्या इसकी डोज होती है, किस रूट से इसको लगाया जाता है, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं और इसके अलावा भी कई अन्य महत्वपूर्ण बातें जो आपका जानना आवश्यक है, सभी इस वीडियो में हम जानेंगे। इसी कारण से वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी इस इंजेक्शन के बारे में आपको मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित आदिच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस इंजेक्शन में cefotaxime एक थर्ड जनरेशन सेफेलोस्पोरिन ग्रुप की दवा है जो बैक्टीरिया को मारकर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने का कार्य करती है। इसी कारण से इसे बैक्टीरियोसाइडल दवा भी कहा जाता है। यह cefotaxime ग्राम पॉजिटिव तथा ग्राम नेगेटिव दोनों ही प्रकार के बैक्टीरिया से होने वाला जो इन्फेक्शन है उनको ठीक करने में सक्षम है। साथ ही यह दवा सिर्फ और सिर्फ इंजेक्टेबल फॉर्म में ही अवेलेबल है। इस इंजेक्शन में जो दूसरी दवा है sulbactam, यह एक semi synthetic beta lactamase inhibitor है। यह क्लेवनिक एसिड के सिमिलर ही रूप दवा है, लेकिन यह क्लेवनिक एसिड से तीन से चार गुना ज़्यादा असरकार है, मोर पोटेंट है। यह sulbactam बैक्टीरिया में बीटा लैक्टम रिंग को तोड़ने का कार्य करती है। अगर यहाँ पे हम जानें इन दोनों ही दवा को इस एक इंजेक्शन मिक्स क्यों किया गया, कि इसका क्या कारण है, तो जैसा कि आपको पता है एक बैक्टीरिया पर बार बार किसी दवा का यूज़ लेने पर उस बैक्टीरिया द्वारा दवा के प्रति रेसिस्टेंट डेवलप कर लिया जाता है। मतलब वह दवा उस पर्टिकुलर बैक्टीरिया में, उस पर्टिकुलर बीमारी में असर नहीं करती और उस बैक्टीरिया के चारों ओर एक बीटा लैक्टम रिंग बन जाती है जिसको कि तोड़ना मुश्किल रहता है। इसी कारण से इस cefotaxime के साथ में sulbactam दवा मिलाई गई है जो कि बैक्टीरिया के ऊपर जो बीटा लैक्टम रिंग है उसको तोड़ सके, क्योंकि ये बीटा लैक्टमेज इनहिबिटर दवा है। जब sulbactam इसमें मिलाया जाता है, इस इंजेक्शन को साथ में लगाया जाता है, तो sulbactam सबसे पहले बैक्टीरिया की बीटा लैक्टम रिंग को तोड़ता है, जिससे कि जो cefotaxime है उस पर अटैक कर सके और cefotaxime बैक्टीरिया पर अटैक करके बैक्टीरिया को मार देता है, जिससे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी ठीक हो जाता है। इसी कारण से इन दोनों दवाओं को साथ में मिलाया गया है जिससे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने में मदद मिले। इसको बिल्कुल ही सरल भाषा में मैंने आपको बताया है, उम्मीद करता हूँ आप इसे समझ पाए होंगे। अब अगर इसकी स्ट्रेंथ क्यों जानें, क्या क्या स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, तो ये इंजेक्शन दो से तीन अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, जैसे कि एक पॉइंट पाँच ग्राम की पैकिंग, 750 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ, 375 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ, यह इसकी स्ट्रेंथ अवेलेबल है जो पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग डॉक्टर प्रयोग लेते हैं। और जैसा आप सभी को पता है, cefotaxime तथा sulbactam ये दोनों ही दवाओं के मूल नाम है। इस नाम से आप इंजेक्शन को खरीदेंगे तो आपको नहीं मिल पाएगा। इंजेक्शन खरीदने के लिए आपको ब्रांड नेम की आवश्यकता होगी। तो कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम को हम यहाँ पे जान लेते हैं। इसमें सबसे पॉपुलर जो ब्रांड नेम है वह है biotax sb injection. इसके अलावा भी कुछ ब्रांड्स अवेलेबल है जैसे कि duotax injection, G Tex injection, Mecef S injection, C one S B injection. यह इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली कहीं पे भी अवेलेबल मिल जाएंगे और हो सकता है इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड आपको अपने एरिया मिल जाए, जो भी आपको आसानी से मिले, जिसका कॉम्पोजिशन cefotaxime तथा sulbactam हो, उसे आप खरीद सकते हैं। अब वीडियो में आगे इस इंजेक्शन के यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में, किन किन बीमारियों में इसे दिया जाता है। तो जैसा कि अब तक आप जान ही चुके हैं कि यह इंजेक्शन एक एंटीबैक्टीरियल इंजेक्शन, एंटीबायोटिक इंजेक्शन है जो बैक्टीरिया द्वारा होने वाले जो इन्फेक्शन उनको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो इसका जो मुख्य रूप से प्रयोग लिया जाता है वह है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन, जिसमें लंग्स इन्फेक्शन तथा न्यूमोनिया यह दोनों प्रमुख है। न्यूमोनिया आप सभी भली भांति जानते हैं, एक फेफड़ों से जुड़ी हुई बीमारी है जिसमें फेफड़ों में सूजन आ जाती है, पानी भर जाता है, जिस कारण से फेफड़ों में टाइटनेस लगना, श्वास लेने में दिक्कत होना, व्यक्ति को बुखार आना, यह बीमारी बच्चों में तथा बड़ों में सभी में देखी गई है। और अगर समय रहते इसको ठीक नहीं किया जाए तो व्यक्ति की जान भी इससे जा सकती है, जो आपने कई बार सुना होगा कि न्यूमोनिया के कारण मौत हो गई है। तो उस न्यूमोनिया को, उस बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए यह इंजेक्शन दिया जाता है। फेफड़ों से जुड़ी हुई किसी अन्य प्रकार की बीमारी भी हो जिसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, फेफड़ों में या सूजन आ गई हो, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, तब भी इसे प्रयोग लिया जाता है। और किसी व्यक्ति को श्वास नली में, ब्रोंकाई में इन्फेक्शन हो गया हो, जिस कारण से इसमें सूजन आई हो, तो उस ब्रोंकाई की इन्फेक्शन को भी ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का प्रयोग लिया जाता है। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन के अलावा इसका प्रयोग यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन में भी लिया जाता है, जिसमें किडनी, पेशाब की थैली तथा पेशाब की नली यह सभी इंक्लूडेड है। इसमें जब सामान्यतः इन्फेक्शन होता है कुछ कॉमन लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे कि पेशाब में जलन होना, पेशाब करते समय दर्द होना, पेशाब रुक रुक कर आना, आ, इसमें ब्लड आ जाना, कई बार पस लाइक फॉर्मेशन भी आ जाना, इस तरह की स्थिति होती है जब यूटीआई की समस्या होती है। तो इस यूटीआई की समस्या को ठीक करने के लिए, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का प्रयोग लिया जाता है। इस इंजेक्शन का प्रयोग गोनोरिया नाम की बीमारी में भी किया जाता है, जो जननांगों से जुड़ी हुई बीमारी है। यह पुरुष तथा महिला दोनों में देखी गई है। यह बीमारी जब हो तो उस समय भी यह इंजेक्शन दिया जाता है। यह इसके कुछ प्रमुख यूज थे। इसके अलावा भी कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जिसमें इसका प्रयोग लिया जाता है, जैसे कि किसी को जॉइंट इन्फेक्शन हो गया हो, स्किन तथा सॉफ्ट टिश्यू का इन्फेक्शन हो गया हो, पोस्ट ऑपरेटिव इन्फेक्शन हो, किसी को PID pelvic inflammatory disease हो, यूरेथ्रा की समस्या हो गई, यूरेथ्रा में इन्फेक्शन हो गया हो या किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन बैक्टीरियल हो गया हो, तो उसमें इस इंजेक्शन का प्रयोग डॉक्टर द्वारा लिया जा सकता है। ओवरऑल अब यहाँ आपके कह सकते हैं कि इस इंजेक्शन का प्रयोग बैक्टीरिया द्वारा होने वाले सभी इन्फेक्शन को ठीक करने में लिया जा सकता है। अब हम इसके साइड इफेक्ट को जान लेते हैं, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं यदि किसी व्यक्ति को होते हैं। तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को जिस जगह पे इस इंजेक्शन को लगाया गया at the site of injection, वहाँ पे दर्द होगा, सूजन आ सकती है, रेडनेस हो सकती है, खुजली चलना, बहुत ज़्यादा रेशेस हो जाना, इस तरह की समस्याएं होती है। और इसके अलावा व्यक्ति को नोजिया तथा वोमिटिंग होना, दस्त व्यक्ति को लग सकती है, इंटेस्टाइन में सूजन आ सकती है, ब्लर विजन व्यक्ति का हो सकता है। यह कुछ समस्याएं भी साइड इफेक्ट रूप में देखी गई है। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनडिजेबल इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही इस इंजेक्शन का प्रयोग बंद करें, अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके और फ्यूचर में इस इंजेक्शन का प्रयोग आप नहीं करें। अब वीडियो के लास्ट में इस इंजेक्शन की डोजेस को जान लेते हैं, इसकी रूट को जान लेते हैं, किस तरह से इसको लगाया जाता है। तो इस इंजेक्शन को आईवी इंट्रावीनस रूट डायरेक्ट नसों में लगाया जा सकता है, साथ ही आईएम इंट्रामस्कुलर मांसपेशियों में लगाया जा सकता है। जब इस इंजेक्शन को आईवी लगाया जाता है तो उस समय इसे 10 एम एल डिस्टिल वाटर में डिजोल्व किया जाता है। साथ ही इसे जो इन्फ्यूज़न है, जो ग्लूकोज की बोतल है, उसमें भी डाइल्यूट करके लगाया जा सकता है। लेकिन जब इसे आईएम इंट्रामस्कुलर लगाया जाएगा तो उस समय सिर्फ और सिर्फ चार एम एल डिस्टिल वाटर में ही डिजोल्व किया जाएगा, क्योंकि इससे ज़्यादा जो क्वांटिटी है आईएम अपन पुश नहीं कर सकते। इस इंजेक्शन को लगाते समय एक विशेष बात, यदि आप पेशेंट है या आप नर्सिंग स्टाफ है, दोनों को ही ध्यान रखनी है कि यह इंजेक्शन लगाने से पहले मरीज को एएसटी जो सेंसिटिविटी टेस्ट है वह कर लेना चाहिए, जिसमें इंजेक्शन स्किन के नीचे लगाकर वहाँ पे गोला कर दिया जाता है, व्यक्ति को चक्कर या उल्टी नहीं आए इसके लिए वेट किया जाता है। अगर चक्कर उल्टी नहीं आता उसके बाद वह इंजेक्शन लगाया जाता है, तो इसे एएसटी टेस्ट कहते हैं। और यह एएसटी टेस्ट इस इंजेक्शन से पहले करना आवश्यक है। यदि किसी व्यक्ति को प्रॉब्लम हो तो उसे इंजेक्शन नहीं लगाएं, और अगर प्रॉब्लम नहीं है तो फिर इंजेक्शन यह लगा सकते हैं। इस इंजेक्शन के डोज की बात करें कितनी मात्रा में लगाया जाता है, तो एडल्ट के लिए अगर बात करें तो 1.5 ग्राम का जो इंजेक्शन है इसे दिन में दो बार सुबह तथा शाम लगाने की डॉक्टर द्वारा सलाह दी जाती है, और सीवियर स्थिति है तो दिन में तीन बार भी इस इंजेक्शन को लगाया जा सकता है। और कई बार जब लाइफ थ्रेटनिंग स्टेज हो जाती है, बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है, मरीज की मौत भी हो सकती है इन्फेक्शन के कारण, तो उस समय जो इसकी मैक्सिमम डोज रहती है वो होती है बारह ग्राम प्रतिदिन, तो बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा सीवियर स्थिति में ही लगाया जाता है। इस इंजेक्शन को जब आप लगाते हैं तो एक और बात विशेष ध्यान रखें, जब भी इसको आईएम लगाने के लिए आप ड्रिप में डिजोल्व करते हैं, डाइल्यूट करते हैं, तो उसमें इस इंजेक्शन के साथ कोई अदर इंजेक्शन मिक्स नहीं करें, वो कुछ प्रॉब्लम कर सकता है, तो यह भी आप बात ध्यान रखें। तो दोस्तों यह पूरी जानकारी थी cefotaxime तथा sulbactam injection के बारे में, जिसके लिए मुझे आपने कमेंट किया था। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी मिलने के साथ वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दें, जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें।
आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.